रिसेंटली इंडिया और Central Asia के जो पांच देश हैं उनका पहला समिट हुआ वर्चुअल मोड में 27 जनवरी को, और वहां पे दिल्ली डिक्लेरेशन नाम का जॉइंट स्टेटमेंट इशू किया गया। Central Asia कहां पे है, उसके कौन कौन से देश किसके नेबरहुड में है, हमारे लिए स्ट्रेटेजिकली वो एरिया क्यों इंपॉर्टेंट है, ज्योग्राफी और मैप रिलेटेड ये सारी बातें Central Asia से रिलेटेड इस पर्टिकुलर video में देखने वाले हैं, जहां पे Turkmenistan, Uzbekistan, Tajikistan, Kyrgyzstan, Kazakhstan, Turkmenbashi port क्या है, Aral Sea और लेक बलकाश, इसके अलावा Iran, Chaabahar Port, ये सारी बातें इस पर्टिकुलर video में करने वाले हैं। साथ में रशिया और चाइना का Central Asia में इतना ज़्यादा इन्फ्लुएंस क्यों है ज्योग्राफिकली, उस चीज़ को भी यहाँ पे समझेंगे। Unacademy में subscribe करने के लिए you have to use the referral code MUDITGUPTA ten percent discount के लिए सिंपली मेरा नाम डालना है and you will get ten percent discount. Description box में Telegram चैनल का लिंक दिया, do join that. Unacademy पे एक स्पेशल फीचर आया है, that is 18 month plus combo subscription. Usually subscription जो होता था वो एक साल और दो साल का होता था, बट अभी क्योंकि 2023 के प्रीलिम्स में अप्रॉक्सीमेटली 18 महीने रहते हैं, तो उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए 18 मंथ्स का Unacademy पे कॉम्बो आया है, जो कि लिमिटेड पीरियड ऑफर है। Unacademy subscribe करने के लिए अगर कोई भी क्वेरी आप इस हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर सकते हैं। साथ के साथ नए बैचेस शुरू हो रहे हैं 9 फरवरी से इंग्लिश, हिंदी और बाइलिंगुअल में, जहां पे अलग अलग एजुकेटर्स प्री मेंस और इंटरव्यू का पूरा सिलेबस कवर करने वाले हैं। Apart from that, iconic subscription, one to one live mentorship, personalise guidance आपको यहाँ पे मिलने वाली है, और अपना कॉम्बैट तो होने ही वाला है कमिंग संडे that is 6 फरवरी को, जहां पे 11 बजे सुबह 60 मिनट्स का एक क्विज uh, होगा, 56 क्वेश्चंस होंगे and you have to attempt it, right. सबसे पहले Central Asia का मैप समझने से पहले हमारे को इंडिया का एक एरिया देखना है। आपको पता है ये हमारा जम्मू एंड कश्मीर है, ये एरिया है पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, जो पाकिस्तान ने इलीगली ऑक्यूपाई कर रखा है। ये एक्चुअल में इंडियन टेरिटरी है, ये एक्चुअल में इंडियन टेरिटरी है। उसके अलावा इधर एक एरिया है अक्साई चिन, जो चाइना ने इलीगली ऑक्यूपाई कर रखा है, ये भी इंडियन टेरिटरी है, राइट। अगर हम पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर की बात करें तो हमें पता है यहां पे साइड में पाकिस्तान है और इधर अफगानिस्तान है। अफगानिस्तान में एक छोटा सा एरिया है ईस्ट की तरफ, इसके नॉर्थ ईस्ट की तरफ, जिसे कहते हैं वखान कॉरिडोर। ये जो आप शेडेड एरिया देख रहे हो, इस एरिया को बोला जाता है वखान कॉरिडोर। और इंडिया की ये वाली जो टेरिटरी है वो इस वखान कॉरिडोर को टच करती है। ध्यान से देखेंगे, इंडिया की ये जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर वाली टेरिटरी है, गिलगिट बाल्टिस्तान एरिया जो है, ये वखान कॉरिडोर को टच करता है। और वखान कॉरिडोर के जस्ट ऊपर एक देश है जिसका नाम है Tajikistan.
मतलब कि अगर हमें इंडिया से Tajikistan जाना है अपनी टेरिटरी से, तो हमारे को सिर्फ ये पतला सा वखान कॉरिडोर क्रॉस करना और हम Central Asia में आ जाएंगे। वैसे तो ये आज पाकिस्तान की इलीगल ऑक्यूपेशन में है, ये इंडियन टेरिटरी है, लेकिन है तो इंडिया का हिस्सा। तो ये वाला हिस्सा अगर हम क्रॉस कर लें, वखान कॉरिडोर का हिस्सा, तो हम इंडिया से सीधा Central Asia पहुंच सकते हैं। मतलब कि हमारे को बस एक छोटा सा हिस्सा जो है ये एक्चुअल में क्रॉस करना है, नोन एज वखान कॉरिडोर। देखिए यहाँ पे ये है अफगानिस्तान, this is Afghanistan. Afghanistan में ये छोटा सा area, this is Wakhan corridor, ये वखान कॉरिडोर है। और इधर हमारे को हमारा जम्मू एंड कश्मीर दिख रहा है, मतलब कि इंडिया दिख रहा है। कहने का मतलब है हमारी जो ज्योग्राफिकल प्रॉक्सिमिटी है Central Asia से, हम Central Asia से सिर्फ और सिर्फ वखान कॉरिडोर से सेपरेटेड है। मतलब कि सिर्फ और सिर्फ ये वखान कॉरिडोर अगर हम क्रॉस कर लें तो हम सीधा इंडिया से Central Asia जा सकते हैं। ये है Central Asia के तीन देश अफगानिस्तान के ऊपर, that is Turkmenistan, Uzbekistan and Tajikistan. तीन देश हैं अफगानिस्तान के ऊपर, तीन देश हैं अफगानिस्तान के ऊपर Central Asia के, Turkmenistan, Uzbekistan, Tajikistan. हम वखान कॉरिडोर से सीधा Tajikistan में एंटर इधर कर सकते हैं। तो अफगानिस्तान के ऊपर Turkmenistan, Uzbekistan, Tajikistan, बीच में वखान कॉरिडोर और सीधा आ रहा था इंडिया। मतलब इंडिया और Tajikistan जो है वो वखान कॉरिडोर से सेपरेटेड है। ठीक है, अब ये दो Maps आप देख रहे हो, लेफ्ट हैंड साइड पर जो मैप है ये एशिया का मैप है और राइट हैंड साइड पर जो मैप है ये सिर्फ और सिर्फ सेंट्रल एशियन नेशंस का मैप है। ये सेंट्रल एशियन नेशंस का मैप है। लेफ्ट साइड पे आपको कंट्री दिखाऊंगा और राइट साइड पे उसका मैग्नीफाइड व्यू दिखाऊंगा। ये अफगानिस्तान हमारे को इधर दिख रहा है, अफगानिस्तान के ऊपर Turkmenistan, इधर देखिए यह है पाकिस्तान, अफगानिस्तान, अफगानिस्तान पाकिस्तान के साइड में Iran है और Iran के जस्ट ऊपर we have Turkmenistan. Iran के जस्ट ऊपर हमारे नॉर्थ वेस्ट में Turkmenistan है, ये Turkmenistan है हमारे नॉर्थ वेस्ट में, Iran के ऊपर, अफगानिस्तान के ऊपर। ये देखिए ये Iran की बाउंड्री हमारे को दिख रही है, इधर Turkmenistan की हमारे को अफगानिस्तान की बाउंड्री दिख रही है और इनके ऊपर ये Turkmenistan. Uzbekistan Turkmenistan के साइड में, अफगानिस्तान के ऊपर। यहां पे देखेंगे अफगानिस्तान और Uzbekistan का बहुत हल्का सा बॉर्डर यहां पे मीट होता है, बहुत हल्का सा बॉर्डर यहां पे मिलता है इनका।
देखिए ये Iran है, Iran के ऊपर Turkmenistan, Turkmenistan के ऊपर Uzbekistan. मैप में हमारे को क्या दिख रहा है कि ये जो Uzbekistan है, ये जो Uzbekistan है ये एक लैंडलॉक कंट्री है। इसका समंदर में कोई भी एक्सेस नहीं है, समंदर में इसका कोई भी एक्सेस नहीं है। यह है Uzbekistan, कहीं पे भी इसके आसपास समंदर नहीं है। ये एक लैंडलॉक कंट्री है। This is Uzbekistan. यहां पे देखेंगे ये रहा Uzbekistan, इसके आसपास कहीं पे भी समंदर नहीं है। ये एक लैंडलॉक कंट्री है Uzbekistan. अभी डिटेल में दिखाऊंगा और इसकी नेबरिंग कंट्रीज और बाकी सारी चीजें। नेक्स्ट इज Tajikistan, जो वखान कॉरिडोर के जस्ट ऊपर है। ये तीसरा देश Turkmenistan, Uzbekistan और उसके साइड में Tajikistan. This is Tajikistan. Iran, Iran के ऊपर Turkmenistan, Uzbekistan. यहां पे हल्का सा आपको कंफ्यूजन हो सकता है कि इधर जो मैप है वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है इस हिस्से में। इधर आप देखोगे तो आपको तीन देश दिखेंगे। Uzbekistan तो ये रहा, ये पूरा Uzbekistan है। This entire area is Uzbekistan, ये पूरा एरिया Uzbekistan है, रेड वाला जो शेड करा है मैंने। इधर एक देश है Kyrgyzstan, जिसकी अभी लोकेशन मैं आपको दिखाऊंगा डिटेल में, और ये है Tajikistan. तो यहां पे ये जो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड एरिया आपको दिख रहा है इधर, ये हल्का सा कॉम्प्लिकेटेड एरिया, यहां पे तीन देश हैं, Uzbekistan, Tajikistan और Kyrgyzstan. नीचे वाला Tajikistan है, ऊपर वाला Kyrgyzstan है, ये चीज भूलेंगे नहीं। Tajikistan, ये Tajikistan है, और इधर ध्यान से देखेंगे ये Tajikistan है जो वखान कॉरिडोर के जस्ट ऊपर लाई करता है और वखान कॉरिडोर के नीचे अपना जम्मू एंड कश्मीर। मतलब कि Tajikistan एक ऐसा देश है जिससे हम सबसे क्लोजली जुड़े हुए हैं ज्योग्राफिकली। Next is Kyrgyzstan. देखिए Iran, Iran के ऊपर Turkmenistan, Uzbekistan, ये Tajikistan है, Tajikistan के ऊपर Kyrgyzstan. ये Iran दिख रहा है, Iran के ऊपर Turkmenistan, Uzbekistan, Tajikistan हमने देख लिया। This is Kyrgyzstan, this is Kyrgyzstan, और उसके ऊपर वी हैव Kazakhstan. ये जो सबसे बड़ा देश है Central Asia का, Central Asia के जो पांच देश हैं, Turkmenistan, Uzbekistan, Tajikistan, Kyrgyzstan और Kazakhstan, ये पांच देश Central Asia के देश माने आते हैं। इन पांचों में सबसे बड़ा जो देश है दैट इज Kazakhstan. इन पांचों में सबसे बड़ा Kazakhstan है।
आपको एक बात और बताना चाहूंगा कि इन पांचों देशों में से अगर आप ध्यान से देखो तो सिर्फ और सिर्फ Kazakhstan है, सिर्फ और सिर्फ Kazakhstan है जो एक्चुअल में रशिया की बाउंड्री को टच कर रहा है। बाकी के जो चार देश हैं, Turkmenistan, Uzbekistan, Tajikistan और Kyrgyzstan, वो रशिया को टच नहीं कर रहे। रशिया जो है वो सिर्फ और सिर्फ Kazakhstan को टच कर रहा है। रिसेंटली व्लादिमीर पुतिन जो कि रशिया के राष्ट्रपति हैं, उन्होंने Kazakhstan में सरकार का तख्ता पलट करवाया और Kazakhstan में अपनी एक पपेट गवर्नमेंट बनाई रशिया का स्ट्रेटेजिक इन्फ्लुएंस बनाए रखने के लिए। तो यहां से आपको समझ आएगा कि क्यों अगर हमारे को Central Asia के साथ अच्छे रिलेशंस मेंटेन करने हैं तो रशिया हमारे लिए और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि रशिया ज्योग्राफिकली बहुत ज्यादा क्लोज है इन एरियाज के और Kazakhstan के साथ काफी लंबी बाउंड्री शेयर करता है रशिया। Turkmenistan, Uzbekistan, Tajikistan और Kyrgyzstan के साथ रशिया की कोई बाउंड्री नहीं है। सिर्फ और सिर्फ Kazakhstan जो कि सबसे बड़ा सेंट्रल एशियन देश है, उसके साथ रशिया बाउंड्री शेयर करता है। ठीक है, इधर आपको मैप पे दिख रहा होगा कि चाइना जो है, ये चाइना है, चाइना जो है वो भी Central Asia के साथ थोड़ी सी बाउंड्री शेयर करता है। ये चाइना है, ये पूरा जो आप देख रहे हैं ये चाइना है। चाइना जो है Central Asia के साथ बाउंड्री शेयर करता है। चाइना Central Asia के तीन देशों के साथ बाउंड्री शेयर कर रहा है, Kazakhstan के साथ, Kyrgyzstan के साथ और Tajikistan के साथ। चाइना जो है Turkmenistan और Uzbekistan के साथ कोई बाउंड्री शेयर नहीं करता। सिर्फ और सिर्फ तीन देश हैं जिनके साथ चाइना बाउंड्री शेयर कर रहा है, Kazakhstan, Kyrgyzstan और इधर Tajikistan. चाइना ने इन देशों से पास करते हुए अपना one belt one road initiative बनाया है, जिसका मतलब है कि क्योंकि चाइना इन Central Asia के देशों के साथ एक बहुत लंबी बाउंड्री शेयर कर रहा है, इसलिए चाइना का इकोनॉमिक इन्फ्लुएंस और मिलिट्री इन्फ्लुएंस इन देशों पर काफी ज्यादा है। मतलब कि ऊपर से रशिया Kazakhstan के ऊपर अपना स्ट्रेटेजिक इन्फ्लुएंस बना रहा है और इधर से ईस्ट से चाइना, क्योंकि इतनी लंबी बाउंड्री है, one belt one road initiative के जरिए अपना इकोनॉमिक इन्फ्लुएंस इन देशों के ऊपर मेंटेन करने की कोशिश कर रहा है। कहने का मतलब है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन नाम का जो ग्रुप है, जहां पे Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan, Russia, China और इंडिया पाकिस्तान मेंबर्स हैं, वहां पे रशिया और चाइना के पास एक एडवांटेज है कि वो शंघाई कोऑपरेशन के दूसरे मेंबर्स के साथ ज्योग्राफिकली जुड़े हुए हैं, इमीडिएट नेबर्स हैं। रशिया Kazakhstan से जुड़ा हुआ है सीधा सीधा और चाइना जो है Central Asia के तीन देशों से जुड़ा हुआ है, that is Kazakhstan सबसे ऊपर, फिर Kyrgyzstan और फिर इधर Tajikistan. इस वजह से Central Asia में चाइना के पास इंडिया के कंपैरिजन में थोड़ी सी ज्यादा एज है।
तो देखिए यह है अपना India, Arabian Sea, Gulf of Oman, ये Iran, Iran से जुड़ता हुआ Turkmenistan, Uzbekistan, Tajikistan, Kyrgyzstan और ऊपर Kazakhstan. चाइना जो है वो Kazakhstan, Kyrgyzstan और Tajikistan के साथ बाउंड्री शेयर करता है और इंडिया और Tajikistan जो है सिर्फ वखान कॉरिडोर से सेपरेटेड है। Turkmenistan के चार नेबर्स हैं, यहां पे Kazakhstan, इधर Uzbekistan, यहां पे अफगानिस्तान और इधर Iran. Turkmenistan जो है चार देशों के साथ बाउंड्री शेयर करता है और इधर एक छोटा सा लेक है जिसका नाम है Caspian Sea, यहां पे Turkmenistan का बॉर्डर है। Caspian Sea में Turkmenistan का बॉर्डर है। अच्छा, ये वाला जो आप एरिया देख रहे हो, ये ये जो ग्रे एरिया आप देख रहे हो, दिस इज रशिया. ये ग्रे एरिया रशिया है, इधर अजरबैजान और इधर Iran. तो रशिया और Turkmenistan जो है वो इधर Caspian Sea के जरिए डायरेक्टली कनेक्ट हो सकते हैं। आपको पता है कि इंडिया जो है international north south transport corridor बना रहा है, यहां Iran से निकलते हुए, जो इधर Iran से निकलेगा लाइक दिस, अजरबैजान से होते हुए रशिया जाएगा। अभी जो इंडिया Central Asia का समिट हुआ है जहां पे दिल्ली डिक्लेरेशन साइन हुआ था, उधर यह बात बोली गई दैट Turkmenistan को international north south transport corridor से जोड़ा जाएगा थ्रू Caspian Sea. तो Turkmenistan Caspian Sea में खुल रहा है, यह हमारे लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है स्ट्रेटेजिकली, क्योंकि international north south transport corridor को हम Caspian Sea के रास्ते से ही Turkmenistan तक एक्सटेंड करने वाले हैं। तो Turkmenistan के चार नेबर्स और ये खुलता है Caspian Sea में। अगर हम Uzbekistan देखें तो इसके Turkmenistan नेबर है, Kazakhstan नेबर है, इधर Kyrgyzstan नेबर है, Tajikistan नेबर है और अफगानिस्तान नेबर है। लैंडलॉक कंट्री है और Uzbekistan किसी भी समंदर में खुलता नहीं है। इसके अलावा Kazakhstan जो है ऊपर की तरफ ये रशिया से सराउंडेड है, यहां की तरफ चाइना से, नीचे Kyrgyzstan और इधर Uzbekistan, यहां पे Turkmenistan. पांच देश हैं जिनसे Kazakhstan सराउंडेड है, रशिया, चाइना, Kyrgyzstan, Uzbekistan और इधर की तरफ से Turkmenistan. Tajikistan और Kazakhstan का कोई आपस में लिंक नहीं है ज्योग्राफिकली। सिमिलरली Kyrgyzstan चार देशों से सराउंडेड है, Kazakhstan, China, Tajikistan and Uzbekistan. Turkmenistan और Kyrgyzstan आपस में टच नहीं करते। एंड Tajikistan हमने देख ही लिया कि इधर की तरफ चाइना से सराउंडेड है, नीचे की तरफ अफगानिस्तान से वखान कॉरिडोर, यहां पे Uzbekistan और ऊपर की तरफ Kyrgyzstan.
तो सेंट्रल एशियन देशों के साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि यहां पे पांच में से तीन देश जो हैं वो लैंडलॉक्ड हैं, Uzbekistan, Tajikistan और Kyrgyzstan. इन तीनों के पास समंदर का एक्सेस नहीं है। वैसे समंदर का एक्सेस तो Kazakhstan और Turkmenistan के पास भी नहीं है, लेकिन स्टिल इंटरनेशनली वो Caspian Sea से कनेक्ट हो सकते हैं। लेकिन अगर हम Central Asia के इन तीन देशों की बात करें, Uzbekistan, Tajikistan और Kyrgyzstan की, यहां पे कोई भी समंदर का एक्सेस नहीं है और ये दूसरे देशों पर डिपेंडेंट हैं अपने समंदर के एक्सेस के लिए। तो Central Asia का जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो यही चैलेंज है कि इनके पास समंदर का एक्सेस नहीं है, तो इनका जो ट्रेड है वो काफी ज्यादा लिमिटेड रहता है। तो Caspian Sea में इन पांच में से सिर्फ दो देश हैं जो खुलते हैं, एक Turkmenistan और एक Kazakhstan. बाकी तीन देश जो हैं वो Caspian Sea में नहीं खुलते और वो पूरे तरीके से लैंडलॉक्ड हैं। यह है अपना मिडल ईस्ट और Central Asia का मैप। यह है Iran. आपको पता है कि यहां पे एक पोर्ट है जिसका नाम है Chaabahar Port, जो कि इंडिया डेवलप कर रहा है। Chaabahar Port इधर की तरफ। Iran के ऊपर मैंने आपको बताया यह है Caspian Sea, यह है Turkmenistan. अभी हमने देखा था मैप में Iran के जस्ट ऊपर Turkmenistan है, Iran के ऊपर Turkmenistan है और इधर है Uzbekistan. साथ में आपको पता है कि इंडिया ने चाबहार से अफगानिस्तान को कनेक्ट करते हुए इस तरीके से डेलाराम जरांज तक एक प्रोजेक्ट बनाया है। इंडिया जो है अफगानिस्तान के साथ कनेक्टिविटी प्रमोट कर रहा है Iran के जरिए, लेकिन आज की तारीख में यहां पे तालिबान की सरकार है और अफगानिस्तान काफी ज्यादा अनस्टेबल है। इंडिया ने रिसेंटली जो इंडिया Central Asia का समिट हुआ वहां पे बात करी कि क्यों ना Chaabahar Port को सीधा इस तरीके से Turkmenistan और ऐसे Uzbekistan से जोड़ दिया जाए जब तक अफगानिस्तान स्टेबल नहीं होता। मतलब कि Central Asia की जो हमारी इंपॉर्टेंस है वो इस वजह से भी है कि ये हमारी कनेक्टिविटी में हमारे को काफी हेल्प कर सकता है कि Chaabahar Port जो हमने अफगानिस्तान तक एक्सटेंड करा वो Iran के जरिए हम Turkmenistan और Turkmenistan से ऊपर Uzbekistan तक एक्सटेंड कर सकते हैं। इसके अलावा आपको पता है कि यहां से ऐसे India international north south transport corridor बना रहा है अजरबैजान और रशिया से कनेक्ट होते हुए। ये अजरबैजान है, ये रशिया है, इनसे कनेक्ट होते हुए हम international north south transport corridor बना रहे हैं। तो रिसेंटली बात हुई कि Turkmenistan में एक पोर्ट है जिसका नाम है Turkmenbashi Port. Turkmenbashi Port, ये आप इधर देख रहे हैं Turkmenbashi Port. Turkmenistan में एक पोर्ट है Turkmenbashi Port जो कि Caspian Sea में खुलता है।
हमने ये बात करी कि जो हम international north south transport corridor इस तरीके से बना रहे हैं, लाइक दिस, जो अजरबैजान और रशिया से निकल रहा है, Caspian Sea के जरिए उसको Turkmenbashi Port से कनेक्ट कर दिया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और Central Asia के देशों ने Turkmenbashi Port का मेंशन करा था अपने स्टेटमेंट में। तो आपको पता होना चाहिए कि जो Turkmenbashi Port है ये एग्जैक्टली कहां पे है। ये Turkmenistan के वेस्ट में लाई करता है और Caspian Sea में खुलता है, अजरबैजान के एकदम सामने। International north south transport corridor को जो इंडिया और रशिया को कनेक्ट कर रहा है, उससे अब हम इधर Turkmenbashi Port Turkmenistan को भी कनेक्ट करने वाले हैं थ्रू Caspian Sea. साथ में आपको पता है कि यहां पे Chaabahar Port है अपना, जिसको हम ऐसे इस तरीके से एक्सटेंड कर रहे हैं। एक पॉसिबिलिटी एक्सप्लोर करी गई कि जब तक अफगानिस्तान स्टेबलाइज नहीं हो रहा था, तालिबान की सरकार स्टेबल नहीं हो रहा थी, हम इस तरीके से Turkmenistan और Uzbekistan को कनेक्ट कर सकते हैं Chaabahar Port से, बाईपासिंग अफगानिस्तान। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो यहां पे जॉइंट स्टेटमेंट में मेंशन करे गए, इंक्लूडिंग Turkmenbashi Port जो बहुत इंपॉर्टेंट पोर्ट है। तो ये है Central Asia के पांच देश। अब यहां पे प्रीलिम्स में कई बार सवाल बनता है कि इनकी कैपिटल्स को या इंपॉर्टेंट सिटीज को नॉर्थ टू साउथ ऑर्डर में अरेंज करना है। उससे पहले आपको दो बातें बता देता हूं। यहां Uzbekistan और Kazakhstan बॉर्डर पे एक छोटा सा लेक है जिसको Aral Sea बोले आता है। ये Kazakhstan और Uzbekistan शेयर करते हैं। और Kazakhstan में Aral Sea के ईस्ट में एक काफी इंपॉर्टेंट लेक है जिसका नाम है लेक बलकाश। तो यहां पे तीन मेजर लेक्स हमने देखे। एक देखा Caspian Sea जो कि लेक है surrounded by Turkmenistan and Kazakhstan. Turkmenistan और Kazakhstan जो है यहाँ पे ओपन होते हैं। इसके अलावा Aral Sea Uzbekistan और Kazakhstan के बीच में, और इधर लेक बलकाश जो सिर्फ और सिर्फ Kazakhstan में है। अब अगर हम इनकी कैपिटल्स का नॉर्थ टू साउथ ऑर्डर देखें तो सबसे ऊपर है नूर सुल्तान जो कि Kazakhstan की कैपिटल है, फिर है बिश्केक जो कि Kyrgyzstan की कैपिटल है, फिर ताशकेंत जो Uzbekistan की कैपिटल है, देन वी हैव दुशानबे जो Tajikistan की कैपिटल है, और फिर अशगाबत जो Turkmenistan की कैपिटल है। इस तरीके से जो नॉर्थ टू साउथ ऑर्डर है वो आपको ध्यान रखना होगा, क्योंकि प्रीलिम्स में कई बार अगर आप पीवाईक्यूज देखोगे तो सवाल बना है, तो ये नॉर्थ टू साउथ ऑर्डर आपको कैपिटल्स का ध्यान रखना होगा। तो ये है डिटेल Central Asia का मैप, इनके लेक्स, आसपास चाइना रशिया का इन्फ्लुएंस, इंडिया के साथ connectivity, Chabahar port, Iran. Unacademy subscribe करने के लिए user referral code Mudit Gupta ten percent discount के लिए Telegram चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, डू ज्वाइन दैट. नए बैचेस शुरू हो रहे हैं हमारे नौ फरवरी से, do attend those batches English, Hindi और बाइलिंगुअल में। एटीन मंथ का आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन एक नया ऑफर आया Unacademy की साइट से, एंड ऑल्सो छह फरवरी को हमारा कॉम्बैट होगा gamified version. Let's crack it.